हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को PNB और Ashok Leyland के साथ में कुछ ऐसी कंपनीज के शेयर्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे स्टॉक Bonus, stock split और डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है E S A F small finance bank limited. ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें लगभग एक परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला और इक्यावन रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो ईसैफ स्मॉल फाइनेंस बैंक ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 0.70 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे 70 पैसे यानी कि 70 पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। डेफिनेटली डिविडेंड वैल्यू हमें अच्छा देखने को मिल जाता है, बट इसको देने की जो एक्स डेट रिकॉर्ड डेट है वो रहने वाली है सेवेंथ ऑफ अगस्त की, यानी कि 7 अगस्त की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है गणेश हाउसिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे ऑलमोस्ट हमें 2% करेक्ट होता नजर आया और 945 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो गणेश हाउसिंग कॉरपोरेशन ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 11 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे 11 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा, जो कि डेफिनेटली काफी अच्छा डिविडेंड वैल्यू है। और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो थर्टीएथ ऑफ अगस्त यानी कि 30 अगस्त की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है कर्नाटका बैंक लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे अप्रॉक्सीमेटली डेढ़ परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला और 231 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो कर्नाटका बैंक ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 5.50 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे साढ़े पांच रुपए यानी कि पांच रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। डेफिनेटली डिविडेंड वैल्यू काफी काफी ज्यादा अच्छा है। अब खुद कंपेयर करके देखिए, 230 रुपए का शेयर और हर एक शेयर पे साढ़े पांच रुपए का dividend. Definitely dividend value is amazing. और इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट रखी गई है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त की, और वहीं जो पेमेंट डेट है, डिविडेंड की पेमेंट डेट है, वो रखी गई है फर्स्ट ऑफ सितंबर यानी कि 1 सितंबर की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है मारुति इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे 2% की तेजी दिखाता हुआ देखने को मिला एंड 242 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो मारुति इंफ्रास्ट्रक्चर ने जो है यहाँ पे स्टॉक Bonus और stock split दोनों ही चीजें साथ में अनाउंस करके रखी हैं। Bonus अनाउंस करा गया है वन इस टू टू के रेशियो से, stock split अनाउंस करके रखा है वन इस टू फाइव के रेशियो से।
अब वन इस टू टू के Bonus का मतलब ये है, अगर आपके पास में इस कंपनी के दो शेयर्स हैं तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ Bonus मिलेगा, दो शेयर्स आपके कन्वर्ट हो जाएंगे तीन शेयर्स में। उसके बाद में आपको stock split दिया जाएगा, जिसके चलते आपका हर एक शेयर पांच शेयर्स में कन्वर्ट होगा, तो वो जो तीन शेयर्स हैं अब आपके पंद्रह शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो अगर आप Bonus और स्प्लिट दोनों ही रेशियोज को साथ में कंबाइंड कर देते हैं तो बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपको आपके हर दो शेयर्स के ऊपर में तेरह नए शेयर्स मिल जाएंगे। आपके हर दो शेयर्स यहाँ पे पंद्रह शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। एंड इस Bonus एंड स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो नाइन्थ ऑफ अगस्त यानी कि नौ अगस्त की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है V S T industries limited. ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे तीन परसेंट से ज्यादा की तेजी दिखाता देखने को मिला और three thousand nine hundred and ninety nine rupees के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो वी एस टी इंडस्ट्रीज ने जो है यहाँ पे stock Bonus अनाउंस कर दिया है टेन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको दस शेयर्स का Bonus दिया जाएगा। आपका जो एक शेयर है वो ग्यारह शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपको आपके हर एक शेयर पे दस नए शेयर्स एज अ Bonus मिल जाएंगे। डेफिनेटली Bonus रेशियो काफी ज्यादा खतरनाक है और इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है थर्टीएथ ऑफ अगस्त यानी कि तीस अगस्त की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है PNB gilts limited. PNB gilts का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे लगभग चार परसेंट करेक्ट होता हुआ देखने को मिला। डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक अच्छा खासा करेक्शन है और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी सिक्स रुपीस का था। अब PNB गिल्ट्स के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो इस कंपनी ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस करके रखा है वन रुपी का। एक रुपया हर एक शेयर पे आपको डिविडेंड दिया जाएगा। Definitely fair decent dividend value है, ना ही ज्यादा अच्छा है ना ही बेकार है। बाकी डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है फाइनली कंपनी ने अनाउंस कर दी है, जो कि रहेगी थर्टीन्थ ऑफ सितंबर यानी कि तेरह सितंबर की। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Ashok Leyland limited. Ashok Leyland का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे पॉइंट थ्री परसेंट के छोटे से माइनर करेक्शन के साथ में क्लोज हुआ और टू हंड्रेड एंड थर्टी वन रुपीस का जो है कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था। अब फाइनली Ashok Leyland के क्वार्टर वन रिजल्ट्स आ चुके हैं। ज्यादा डिटेल के अंदर मैं बिल्कुल भी नहीं जाऊंगा, जो जो काम की चीजें हैं जो कि आपके और मेरे लिए एज ए इन्वेस्टर्स काम आती हैं वो सभी एक्सप्लेन कर देता हूं, एकदम डिटेल में पीडीएफ वगैरह ओपन करके नहीं बताऊंगा। सबसे पहले आ जाते हैं Ashok Leyland के, हम देख लेते हैं क्वार्टर वन का जो नेट प्रॉफिट है वो क्या है। देखिए जो नेट प्रॉफिट रिपोर्ट करा गया है क्वार्टर वन के अंदर 525 करोड़ रुपीस का है, जिसको अगर आप लास्ट ईयर के क्वार्टर वन के साथ में कंपेयर करते हैं तो पिछले साल क्वार्टर वन के अंदर में Ashok Leyland का जो नेट प्रॉफिट था 576 रुपीस का था। तो 576 करोड़ रुपीस से 525 करोड़ पे कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें डिक्लाइन होता देखने को मिला है, लगभग आठ से नौ परसेंट डिक्लाइन हो गया है कंपनी का net profit year on year basis पे। वहीं अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखते हैं तो लास्ट क्वार्टर यानी कि क्वार्टर फोर के अंदर में कंपनी का जो नेट प्रॉफिट था वो 900 करोड़ रुपीस का था और इस बार ही आप देख सकते हैं क्वार्टर वन के अंदर में ऑलमोस्ट आधा हो गया है, 525 करोड़ पे आ चुका है। तो 900 करोड़ से घट करके 525 करोड़ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी का नेट प्रॉफिट आया, जो कि डेफिनेटली काफी बड़ा यहाँ पे कह सकते हैं डिक्लाइन है। बट आपको एक मेन चीज बता देता हूं यहाँ पे, देखिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर को हम कंसिडर नहीं करेंगे because एक क्वार्टर में काफी अच्छा ऑर्डर मिल जाता है, एक में नहीं मिलता। ये डिपेंड करता है सीजन वाइज और कंपनी के बिजनेस मॉडल के ऊपर, तो हमेशा ईयर ऑन ईयर देखना चाहिए। अभी ईयर ऑन ईयर में भी आप कहेंगे कि हमें आठ नौ परसेंट का डिक्लाइन देखने को मिल रहा है, तो उसका मेन रीजन आपको बता देता हूँ। एक्चुअली Ashok Leyland ने जो है अभी इसी क्वार्टर वन के अंदर में जो है यहाँ पे कुछ टैक्स एक्सपेंडिचर करे हैं, जो कि वन टाइम टैक्स एक्सपेंडिचर है, मतलब ये बार बार खर्चे नहीं होंगे, सिर्फ इसी बार में हो गए हैं। इसी चलते कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो हमें श्रिंक होता हुआ देखने को मिला है, नहीं तो कंपनी का एक्चुअल नेट प्रॉफिट काफी अच्छा आता अगर ये टैक्स एक्सपेंडिचर ना होता। अगर मैं आपको बताऊं तो देखिए Ashok Leyland की जो सेल्स है, जो रेवेन्यू है, वो यहाँ पे लगभग पाँच परसेंट से इंक्रीज हुआ है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। अभी क्वार्टर वन के अंदर में रिपोर्ट करा गया है eight thousand five hundred and ninety nine crore rupees का रेवेन्यू, और वहीं लास्ट, लास्ट ईयर के क्वार्टर वन के अंदर में कंपनी का जो नेट रेवेन्यू रिपोर्ट करा गया था eight thousand one hundred and eighty nine crore का था। तो कंपनी का जो रेवेन्यू है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 8,189 करोड़ से बढ़ के 8,599 करोड़ पे आ चुका है। पाँच परसेंट इंक्रीज हमें कंपनी के रेवेन्यू, कंपनी की सेल्स में देखने को मिला है। और नेट प्रॉफिट तक आते आते वो टैक्स एक्सपेंडिचर हो गया, जिस चलते कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो एकदम से श्रिंक हो गया। तो एज सच चिंता करने की बात नहीं है, रिजल्ट्स अपने आप में ही काफी अच्छे हैं। जस्ट नेट प्रॉफिट आपको कम इसलिए दिख रहा है because वो वन टाइम टैक्स एक्सपेंडिचर हो गया, जो कि बट ऑब्वियस सी बात है आने वाले क्वार्टर्स में नहीं होगा। तो कहीं ना कहीं कंपनी के जो quarter four result, quarter one results हैं ये काफी ज्यादा अच्छे हमें देखने को मिल जाते हैं। एंड डेफिनेटली आपको Ashok Leyland के शेयर पे आपकी नजर बना करके रखनी चाहिए। और मैं खुद एक्सपेक्ट करके चल रहा हूं मिड टर्म तक आते आते Ashok Leyland का जो शेयर है आपको काफी अच्छे रिटर्न्स डिलीवर कर सकता है। और अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए Ashok Leyland के शेयर को होल्ड कर सकते हैं तो, तो डेफिनेटली आपको कंपनी के अंदर में इन्वेस्ट करना चाहिए। For a longer period, larger time frame पे देखें तो डेफिनेटली Ashok Leyland आपको मैसिव रिटर्न्स डिलीवर कर सकता है एंड उसके लिए कंपनी काफी ज्यादा फंडामेंटली और फाइनेंशियली स्ट्रांग भी है। तो जरूर से Ashok Leyland के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा और कंपनी के शेयर पे खास आपकी नजर बना के रखिएगा। बाकी Ashok Leyland के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेज करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेज कर लेना होगा। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, because यही कुछ कंपनीज के शेयर्स थे जिन्होंने यहाँ पे Bonus, स्प्लिट और डिविडेंड अनाउंस किया था। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because ऐसे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेकर के आता रहता हूं। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.